आज समाज के अंदर 95% लोग हैं जिनको पेट्रोल क्या हो सकता? नहीं है! आज मंत्री उपेंद्र तिवारी ने कहा है देश में 95% जनता पेट्रोल डीजल का उप्योग ही नहीं करती। प्रती व्यक्ति आये के हिसाब से पेट्रोल डीजल के दाम अभी कम है। 95% लोगों को पेट्रोल की आवशक्ता नहीं होती। उन्होंने कहा कि अगर आप इंधन की कीमत की प्रती व्यक्ति आये से तूल ना करें, तो कीमते अब भी बहुत कम है। डीजल पेट्रोल के दामों में कोई बड़ोतरी नहीं हुई है। उन्होंने पेट्रोल डीजल के मु पुरई में आजादी के 75 वे साल पर अमरित महुतसर सम्हारों में संगोष्टी को संबोधित करने आये थे इस दोरान उन्होंने ये विवादित बयान दिया इसके अलावा उन्होंने योगी सरकार की उपलब्धियों का भी बखान किया उन्होंने काहा कि विपक्ष के पास को मिनट का मौन रखकर पश्टानी की नसीहत देते हुए पोस्ट किया है जिस पर ट्विटर यूजर अपना गुसा निकाल रहे है और मंत्री के बयान की आलोशना कर रहे है एक ट्विटर यूजर ने लिखा मिनिस्टर लोगों का दिमाग घुटने में होता है एक अन्य सीबी वालों को इनफॉर्म करो इनका टेस्ट भी जरूरी है एक अन्य ट्विटर यूजर ने लिखा मैं तो शुरू से ही बोलता आ रहा हूं कि बीजिपी के लगभग सारी नेता और अन्भक्त जूट की बुनियाद पर टिके हुए है पीम से लेकर छोटे स्तर के कारिकरत सभी जूट के पुलिंदे हैं एक अन्य ट्विटर यूजर ने लिखा कि ऐसे नेता होने से अच्छा है हम बिना नेता के रहे जनता के पैसों पर ये लोग केवल अयाशी करना जानते हैं ऐसे ही कितने और यूजर्स है जो लगातार मंत्री जी के बयान पर रियक्शन्स दे सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और शियर करें बैल आइकन बटन जरू प्रेस करें ताकि राज़्टी के गलियारों से जुड़ी हर वाइरल खबर सबसे पहले आप तक पहुंच सकते हैं